ये है लखनऊ का गौतम बुद्ध पार्क खूबसूरत सा। आज का वीडियो इसी से रिलेटेड है, इसी वजह से मैं दिखा रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो मैंने यहाँ से पौधों की चोरी नहीं की, कोई बर्बादी नहीं की। ये पार्क हम लोगों के लिए है तो हमें इसकी बर्बादी तो नहीं करना चाहिए। बस यहाँ पर आप Bottle brush के काफ़ी सारे पेड़ देख रहे हैं जिनकी कटाई छटाई चल रही थी। बारिश में बहुत तेज़ी से पौधे बढ़ते हैं तो उसको प्रून करना ही पड़ता है। तो बस उसी कटाई में से मैंने एक टहनी ली, उसको तीन फोल्ड में करके रखा और हम इसके टेरेस गार्डन पर ग्रो करने वाले हैं। अट्ठाईस सितंबर के आसपास में शायद बुद्धा पार्क गई हुई थी और वहाँ से ये कुछ कटिंग्स लाई थी, तब से लेकर आज तक ये पानी में ही रखी है। मुझे कुछ मसरूफियत की वजह से ग्रो नहीं कर पाई थी। तो जो cutting मैं लेकर आई, घर में मैंने देखा कि इसमें ये मोती जैसे कुछ लगे हुए हैं, तो ये इसके बीज हैं। क्योंकि बरसात में cutting आसानी से लग जाती है तो मैं cutting ही लेकर आई थी, लेकिन बीज तो मुझे फ्री में ऐसे ही मिल रहे हैं हज़ारों की तादाद में। ये जो कटोरी जैसे हैं इसके अंदर कितने सारे बहुत बारीक बीज भरे हुए हैं और ये अभी हरे हैं तो इनसे अभी नहीं ग्रो कर सकते हैं। इनको भी कलेक्ट करने की एक टेक्निक होती है, तो मैं बस उसी तरीक़ों को बताने वाली हूँ। हर कटोरी के ऊपर एक कवर जैसा चढ़ा हुआ है, उसको जब हम खोदेंगे तो उसके अंदर बारीक बारीक सीड्स ऐसे होंगे जैसे मॉस रोजेस वगैरह के होते हैं। तो इसकी cutting को भी हम ग्रो कर लेंगे, लेकिन उससे पहले हमें इनको बीज को टहनी पर से अलग करना होगा। cutting भी ना ख़राब हो और हम इन बीजों को भी निकाल लें, तो सीज़र की हेल्प से हम यहाँ साइड से बिल्कुल कट करके निकाल लेते हैं। हमने यहाँ पर सारे बीज की पूरी पूरी स्टेम को कट करके अलग कर लिया है और अब आप देख सकते हैं ये बीज हैं, लेकिन इनसे हम अभी ग्रो नहीं कर सकते हैं। इनको तोड़ कर देखते हैं कि ये पके हैं या नहीं पके हुए हैं। ये देखने में इतने खूबसूरत लग रहे हैं कि इससे कोई भी अगर कलर करके लगाया जाए तो डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं। और ये लकड़ी के वीड्स की तरह लग रहे हैं जिससे स्टिचिंग की जाती है। तो मैंने एक निकाला हुआ है ये सीड पॉड और इसको तोड़कर देखते हैं तो ये ग्रीन है अंदर से, इसीलिए कह रहे हैं कि ये बीज अभी ग्रो नहीं कर सकते हैं। फिर भी किसी प्लांटर में इसको डाल देते हैं। ये लीजिए मैंने डाल दिया, ग्रो होना होगा तो होगा। और बाकी मैं ये जो cutting है हमारे पास, इसको मिट्टी में यहीं किसी प्लांटर में साइड में ग्रो कर देते हैं। बारिशों का फ़ायदा उठाना चाहिए और दो दिन से लगातार बारिश हो रही है तो cutting को अब हम लगा लेते हैं। इतने दिन से तो रखी हुई है और भी इसमें हैं दो तीन कटिंग्स, तो इनको भी हम लगा देंगे। आ, बारिश के पानी से मैंने इसको भर कर रखा हुआ था तो उसमें इतने ग्रीन ग्रीन और ख़ूबसूरत सी हो रही है। चांदनी की भी cutting है इसमें, तो सबको अब लगाना है।
और ये जो जितने भी बीज की ब्रांचेज हैं इनको हम एक जगह रख देंगे, आ, किसी डब्बे में करके रखिए, क्योंकि पेड़ पर भी जब स्प्लिट होते हैं तो ये रुकते नहीं हैं सूखने के बाद। अब मैंने इसको थोड़ा ग्रीन तोड़ा हुआ है तो इसे किसी डब्बे में करके रखना होगा। कुछ दिन शेड में इसको सुखा लेना होगा। सुखाने के बाद वो काले काले से हो जाते हैं, तब आपको सीड्स कलेक्ट करना है। इस cutting को भी हम प्लांटर की साइड में ग्रो कर देते हैं। ये एक सैंडी सॉइल है, वेल ड्रेन सॉइल है, इसमें कंपोस्ट भी ऐड है, तो इसी में हम इसको भी ग्रो कर देते हैं और इनको हम डब्बे में करके रख देंगे कुछ दिन, उसके बाद का वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक ये इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिए और कमेंट भी कीजिए अच्छे अच्छे से। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।